जय श्री कृष्णा। हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम श्री ठाकुर जी को भोग धरने के लिए सखड़ी विभाग की सामग्री शिखरन भात और दही भात सिद्ध करेंगे। सबसे पहले दही का चक्का बनाने के लिए एक पात्र के ऊपर मलमल का वस्त्र बिछाकर उसमें मेजरिंग कप के नाप के अनुसार एक कप और वजन के मुताबिक 200 ग्राम अच्छा सा फ्रेश और गाढ़ा हो वैसा दही पधराएंगे। दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए। अब वस्त्र के सभी छेड़ा को इस तरह से हाथ में लेकर इकट्ठे करेंगे और बीच में एक फिट गांठ लगाएंगे। हल्के हाथों से हमें उसे प्रेस करना है ताकि दही के अंदर जो एक्स्ट्रा जल हो वो नीचे पात्र में इकट्ठा हो। ये जल को हमें दूसरे पात्र में निकाल लेना है। अब पात्र के ऊपर हम इस तरह की एक प्लेट या छन्नी रखेंगे और उसके ऊपर ये दही की पोटली रखकर दो हैवी पत्थर या कोई भी हैवी वस्तु रखकर उसे दो से तीन घंटे तक फ्रीज़ में रखेंगे ताकि जो चक्का है वो अच्छा सा तैयार होगा। अब दूसरे पात्र में हम आधा कप बासमती चावल लेंगे और उसे दो से तीन बार जल से खासा करेंगे। चावल के ऊपर जो सफ़ेद पाउडर लगा हो वो सब निकल जाए तब तक हमें उसे खासा करना है। बासमती की जगह पर आप कोई भी अच्छी क्वालिटी के चावल ले सकते हैं। फिर जितने चावल लिए हो उससे तीन गुना यानी कि डेढ़ कप उसमें जल पधराए और ढक्कन लगाकर मिनिमम पंद्रह से बीस मिनट के लिए उसे भिगो कर रखें ताकि चावल को प्रेशर कुक होने में समय कम लगे। पंद्रह मिनट के बाद अब भिगोए हुए चावल को जल के साथ ही हम एक प्रेशर कुकर में पधराएंगे और उसमें एक टेबलस्पून जितना देसी घी पधराएंगे। सभी इंग्रेडिएंट्स के मेज़रमेंट मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। कुकर का ढक्कन लगाकर दो सीटी हो तब तक हम उसे मीडियम फ्लेम पर प्रेशर कुक करेंगे। फिर गैस बंद करने के बाद कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो फिर चेक करेंगे। चावल यानी कि सादी सकड़ी अच्छे से प्रेशर कुक हो गई है। उसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे। तीन घंटे के बाद अब दही का चक्का अच्छे से तैयार हो गया है। जो नीचे बोल में जो जल इकट्ठा हुआ है उससे आप पूरी या पराठे का आटा गूंद सकते हैं। दही के चक्का को एक पात्र में पधरा कर उसमें मिठास के लिए तीन से चार चम्मच पीसी हुई शक्कर पधराएंगे। आप प्रभु को जितनी मीठी सामग्री भोग धरते हो उसके मुताबिक शक्कर ले सकते हैं। फ्लेवर के लिए थोड़ा इलायची पाउडर और राई के दाने के जितना Baras Kapoor यानी कि Bhimseni Kapoor को हाथ से थोड़ा पाउडर करके पधराएंगे। चम्मच की मदद से सब कुछ अच्छे से मिलाकर हम शिखरन सिद्ध करेंगे। अभी मैं सफ़ेद शिखरन बना रहा हूँ। अगर उत्सव हो तो आप केसरी शिखरन भी सिद्ध कर सकते हैं, तो उसमें आपको थोड़ा केसर घुटा हुआ पधराना पड़ेगा।
इस तरह से शिखरन करने के बाद जो हमने सादी सकड़ी यानी कि चावल प्रेशर कुक करके रखे थे, उसमें से आधे चावल हम इसमें पधराएंगे और चम्मच की मदद से अच्छे से मिला लेंगे। अक्षय तृतीया से जन्माष्टमी तक प्रभु को शिखरन भात और सतुआ की सामग्री ऑल्टरनेट दिन आती है। आप अपने गुरु घर की रीत और आज्ञा के अनुसार कर सकते हैं। तो शिखरन भात सिद्ध होकर तैयार है। अब जो बाकी की सादी सकड़ी यानी कि चावल है, उसे एक दूसरे बोल में पधरा कर उसमें 1 कप फ्रेश और गाढ़ा दही पधरा कर चम्मच की मदद से अच्छे से मिला लेंगे। उत्सव पर, बड़े उत्सव पर श्री प्रभु को 5 प्रकार की सखड़ी भोग धरी जाती है, उसमें से ये 2 है। उसमें हम स्वादानुसार या आधा चम्मच जितना नमक पधराएंगे। श्रीनाथ जी की प्रागट्य वार्ता में भी प्रभु ने दही भात आरोगा था, उसके 2 प्रसंग है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिखित रूप में दिए हैं। अब तड़का पैन में 1 टेबलस्पून घी गरम करके उसमें आधा चम्मच जीरा, पिंच ऑफ हींग और आधा चम्मच अदरक का पेस्ट पधरा कर उसका कच्चापन दूर हो तब तक हम उसे सौते करेंगे। फिर गैस बंद करके तैयार किए हुए तड़का को हम दही भात के ऊपर छौंकेंगे। साउथ इंडियन स्टाइल जो कर्ड राइस बनता है उसमें अनार के दाने, कड़ी पत्ते, उड़द की दाल, चना दाल और भी कई प्रकार की सामग्री का उपयोग होता है। लेकिन अभी हम प्राचीन रीत के मुताबिक सामग्री सिद्ध कर रहे हैं, इसलिए एकदम सिंपल तरीके से सिद्ध की है। उष्णकाल में गर्मी का मौसम होने के कारण राजभोग में आप इस तरह से दही भात सिद्ध करके श्री प्रभु को भोग धर सकते हैं। तो श्री ठाकुर जी को भोग धरने के लिए शिखरन भात और दही भात सिद्ध होकर तैयार है। आप भी ये दोनों सामग्री अपने घर पर अवश्य सिद्ध करें। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर पहली बार आए हो तो ऐसी प्रभु लायक सामग्री एवं सात्विक रेसिपीज़ देखने के लिए उसे सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन पर क्लिक करें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।